नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज के Lecture में हम बात करेंगे Caliper और types of calipers के बारे में। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Caliper होता क्या है। तो Caliper हमारा एक इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल है, यानी एक अप्रत्यक्ष मापी औजार है, जिसका यूज़ हम किसी भी ऑब्जेक्ट की इनसाइड डायमीटर या डायमेंशन को या आउट आउटसाइड डायमीटर या आउटसाइड डायमेंशन को मेज़र करने के लिए या इस मेज़रमेंट को ट्रांसफ़र करने के लिए करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारा वर्ड आया है कि जो Caliper है वो हमारा एक इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल है। इनडायरेक्ट इसे क्यों कहा गया है, थोड़ा इसको देख लेते हैं। देखिए जब हम कोई Caliper यूज़ करते हैं तो हम उससे डायरेक्टली मेज़रमेंट नहीं कर पाते, क्योंकि इसके अंदर कोई भी स्केल नहीं होता, यानी कुछ ऐसी चीज़ नहीं होती जो हमें मेज़रमेंट दे सके। तो इससे हम क्या करते हैं, इसकी लेंथ को फिक्स कर लेते हैं, चाहे हमें आउटसाइड या इनसाइड डायमेंशन को मेज़र करना होता है। बाद में इस फिक्स डायमेंशन को हम किसी भी स्केल की हेल्प से मेज़र कर लेते हैं, इसलिए इसको इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल की कैटेगरी में रखा गया है। क्योंकि इस देखिए हमने दो स्टेप करे, एक तो इसकी लेंथ को फिक्स किया, बाद में उसे स्टील रूल की हेल्प से चेक किया, तो इसकी जो हमारी मेजरमेंट है वो इतनी एक्यूरेट नहीं आ पाती। इसलिए जितने भी हमारे calipers होते हैं इन सभी को हमने नॉन प्रेसिजन टूल की कैटेगरी में रखा गया है, जितने भी हमारे calipers होते हैं। तो हम बात कर लेते हैं प्रेसिजन क्या होते हैं। जैसे हमारा वर्नियर Caliper बहुत प्रेसिजन है, माइक्रोमीटर, वर्नियर हाइट गेज, उनको हम नेक्स्ट टॉपिक में कवर करेंगे। अभी आपको आइडिया के लिए बता रहा हूँ कि Caliper जो है हमारे वो नॉन प्रेसिजन मेजरिंग टूल होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके मटेरियल की। ये भी एक इंपॉर्टेंट है मटेरियल, तो आपको बताया मैंने, हर एक का आपको याद करके चलना है। तो जितने भी हमारे calipers होते हैं ये हमारे माइल्ड स्टील से बनाए जाते हैं, ये हमारे माइल्ड स्टील के बने होते हैं। कुछ कुछ केस में हम इनको हाई कार्बन स्टील का भी बनाते हैं। इनके साइज़ की बात कर ली जाए, देखिए इस किसी भी Caliper को ख़रीदने के लिए आपको साइज़ का पता होना चाहिए कि साइज़ उसका कैसे डिफाइन होता है या स्पेसिफाई होता है। तो जो हमारा Caliper होता है इसका जो साइज़ होता है दोस्तों, इसके जॉइंट से, जहाँ पे ये दोनों लेग जॉइंट करते हैं, और नीचे जो हमारा लेग का पॉइंट होता है, बैंड, मुड़ा हुआ बैंड होता है, इसकी ये स्ट्रेट लेंथ होती है, इससे किसी भी Caliper का साइज़ मेज़र किया जाता है। चलिए अब हम थोड़ा सा इसकी कंस्ट्रक्शन को समझ लेते हैं। देखिए Caliper सबसे पहले आप याद रखेंगे दो टाइप में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। पहले Caliper वो होते हैं जिनके जॉइंट फर्म जॉइंट होते हैं। देखिए ये जो जॉइंट देख रहे हैं आप, इसको फर्म जॉइंट कहा जाता है।
दूसरे caliper वो होते हैं जिनमें जॉइंट्स स्प्रिंग वाले होते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये स्प्रिंग है, तो इसको कंस्ट्रक्शन के बेस पे हम फर्म जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट की कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। दूसरा, हम इसको डिवाइड करते हैं इनके मेजरमेंट के बेस पे। जैसे कुछ caliper हम केवल इनसाइड डायमीटर या इनसाइड डायमेंशन को ही मेजर कर सकते हैं और कुछ caliper हमारे आउटसाइड डायमीटर या आउटसाइड डायमेंशन को मेजर करते हैं। तो हमारा जो ये caliper होता है, हम किसी भी caliper की बात करें, इसमें इसके दो लेग्स होते हैं। ये देखिए, ये इसके लेग हैं, हर एक में दो लेग्स हैं और ये दोनों लेग्स जुड़े होते हैं, कनेक्ट होते हैं एक पॉइंट के अबाउट। और ये पॉइंट जो होता है जनरली रिविट होता है या फिर बोल्ट होता है, यानी इसके द्वारा जुड़े होते हैं, यानी हिंज है, एक दूसरे से मूव कर सकते हैं, बट इस पॉइंट के अबाउट ही करेंगे। ठीक है, अब ये दोनों यानी जो हमारे calipers होते हैं इनकी, इनको अगर हम डिवाइड करें तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि InsideCaliper किसे कहते हैं। देखिए, थोड़ा नाम, नाम से ही इंडिकेट हो रहा है, InsideCaliper वह सभी caliper जो किसी भी ऑब्जेक्ट की इनसाइड डायमीटर को या इनसाइड डायमेंशन को मेज़र करेंगे या फिर इसकी मेजरमेंट को ट्रांसफ़र करेंगे, उन सभी caliper को हम InsideCaliper कहते हैं। यह दो टाइप के ही हो सकते हैं, या तो फर्म जॉइंट वाले होंगे या फिर हमारे स्प्रिंग जॉइंट वाले होंगे। दो लेग होंगे, कॉमन है सब में, माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं और जो इनके एज होते हैं ये मुड़े हुए होते हैं, इनको पॉइंट कहा जाता है। देखिए, ये बार-बार किसी भी ऑब्जेक्ट्स की सतह से जब टकराते हैं तो घिसने के चांस होते हैं, इसलिए इनके पॉइंट को जो होता है केस हार्ड कर दिया जाता है। केस हार्ड एक हार्डनिंग प्रोसेस है ताकि ये घिसे नहीं जल्दी, केवल इतना ही है। फंक्शन आपको बता दिया है, इनसाइड डायमेंशन को, किसी भी इनसाइड डायमीटर को मेजर करने के लिए या उसकी मेजरमेंट को ट्रांसफर करने के लिए यूज करते हैं। चलिए अब हम दूसरा समझते हैं। दूसरे को कहते हैं दोस्तों Outside Caliper. Outside Caliper वह caliper होता है जो किसी भी ऑब्जेक्ट की आउटसाइड डायमेंशन को या फिर उसकी थिकनेस को मेज़र करने के लिए या मेजरमेंट को ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। इसमें भी दो लेग्स होते हैं और ये दोनों लेग थोड़ा सा, थोड़ा सा गोलाकार शेप में होते हैं। देखेंगे आप, थोड़ा सा गोलाकार शेप में है। फंक्शन उसके बाद सेम है, ये भी दो टाइप के हो सकते हैं। ये इस तरह के जॉइंट को फर्म जॉइंट कहते हैं और नीचे जो जॉइंट है उसे स्प्रिंग जॉइंट कहते हैं। केवल कंस्ट्रक्शन के बेस पे अंतर है, फंक्शन दोनों का सेम है, मटेरियल भी सबका सेम है। अब हम देखिए तीसरा और बहुत इंपॉर्टेंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा अच्छे से समझिएगा। इसको कहा जाता है jenny caliper, या फिर इसका दूसरा नाम दोस्तों ये है HermaphroditeCaliper. पता नहीं कैसा नाम है ये हर्माफ्रोडाइट, ठीक है, जैसा भी है आप इसे jenny caliper और hermaphrodite caliper के नाम से याद रखेंगे। इसका एक नाम और है, मैं बताता हूँ। देखिए इसकी लेग, देखिए सब में जो लेग्स हैं वो सेम है, किसी में किसी तरह का कोई डिफरेंस नहीं है। मगर जो jenny caliper है इसकी एक लेग तो देखेंगे एकदम स्ट्रेट है, ये तो हमारी एकदम स्ट्रेट है, और जो दूसरी लेग है ये वाली लेग, ये देखेंगे कैसी है, ये बॉटम से ना बेंट है, मुड़ी हुई है बॉटम से, इसलिए इसकी लेग में डिफरेंट होने के कारण इसको एक दूसरा नाम odd leg caliper, ठीक है, odd leg मतलब भिन्न भिन्न लेग caliper के नाम से भी जाना जाता है। इन तीनों नामों को आप याद रखेंगे। इसके फंक्शन को समझाता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। देखिए इसका यूज पहला कहाँ किया जाता है, किसी भी हमारे जो हमारा सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट होता है उसका अगर आपको सेंटर फाइंड आउट करना है तो वहाँ पे किया जाता है। कैसे किया जाता है, मान लीजिए मेरी एक शाफ्ट है, सॉलिड शाफ्ट है, ठीक है, मैं इसका आपको प्लान व्यू बना के दिखाता हूँ। ये इसका प्लान व्यू है। ये जो बेंट लेग है ये अटक जाती है, ये लेग यहाँ पे इसकी अटक गई और आपने यहाँ पे डायमेंशन को फिक्स कर लिया। उसके बाद आप इसमें चारों तरफ से कर्व लगाते चले जाएंगे तो आप देखेंगे आपको इसका एक एंड में सेंटर पॉइंट मिल जाएगा जब आप इनको आपस में जोड़ेंगे। इस तरह से आप किसी भी सॉलिड ऑब्जेक्ट की सेंटर लाइन को फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी सेंटर ढूंढ सकते हैं। दूसरा लेग, दूसरा इसका जो काम होता है वो क्या होता है, समांतर रेखाओं को खींचने में, पैरेलल लाइन को ड्रॉ करने में। इसका ये देखिए एंड जो बेंड एज है इसको आप यहाँ पे अटका देंगे। उसके बाद ये जो पॉइंट है, ठीक है, इस पॉइंट को आप किसी भी डायमें-, डायमेंशन लेकर फिक्स करके, मान लीजिए आपने यहाँ ले लिया, उसके बाद आप इसको स्ट्रेट जब मूव करेंगे तो ये लाइन खिंचती चली जाएगी। इसलिए इसको समांतर रेखाओं को यानी पैरेलल लाइंस को भी खींचने में यूज़ किया जाता है। तीसरा, इससे जो भी हम डायमेंशन लेते हैं वो बहुत एक्यूरेट होती है। क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा, मान लीजिए स्टील रूल है, आपने इसका जो बैंड एज है वो तो यहाँ पे अटका दिया और उसके बाद ये किसी भी पॉइंट की डायमेंशन को एक्यूरेट लेता है। अदरवाइज डिवाइडर क्या होता है, यहाँ रखते हैं तो उसमें थोड़े से स्लाइटली मूव होने के चांस हो जाते हैं, बट यहाँ पे फिक्स हो जाता है एज में और आप किसी भी डायमेंशन को मेज़र करके मार्क कर सकते हैं, समांतर रेखा खींच सकते हैं, फिर सेंटर को फाइंड आउट कर सकते हैं। दोस्तों ये था calipers के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank You for watching.